मैं बना रहे हूं ब्रोक्ली का परड़ा यह मैंने ब्रोक्ली ली यह इसको अच्छे से वाश करेंगे इसको मैंने कद्दू कस करके रेडिक किया है अभी कड़े रहे हैं दो चम्मच ओयल डालाई कड़ाई में थोड़ा सा जीरा दो कोटी हुई हर इमिज इसको थोड़ा सा फ्राइ कर लेते हैं थोड़ी से हल दी इसमें और धनिया पौडर एड़ करेंगे थोड़ा सा अभी जो एक कद्दू कस की आया है मेंने ब्रोक्ली को वह डालेंगे ऑल में इसको अच्छे से मिक्स करना है आप इसमें थोड़ा सा नमग डाल रहा है यह मेंने नमग आड़ कर दिया थोड़ा बेशन डाल रहे है दो चमश अभी एक कटो रियाटा लिया है इसमें तीन चार परटे आरम से बन जाएगे तोड़ा सा नमग और थोड़ा सा अजवय नेड कर लिया है इसको जैसे रोटी के लिए आटा लगता है वैसे इससे माटा लगाना है यह आटा रेडी हो गया हमारा अब यह मैंने रोटी को जैसे लोही बनाती है वैसे ही सेम लोही बनानी है इसको थोड़ा सा बेल के इसमें मसला डाल रहे है भी स्कॉच्च से यह करना है ताकि इसका मसला बाहर ना सकें यह मैंने लोही बेल दी है दे कॉच्च्च से पतला बना सकते है मोटा बना सकते है आपको जैसे पसंद होगा आप बना सकते हो यह तवा गरम हो गया उस पेड में ओईल डालाए थोड़ा सा और पराटा डाल दिये तो यह हमारा पराटा रेड़ी है